अमरीका के लिए वो 9-11 था और भारत के लिए वैसा ही एक वक्त दस्तक देने वाला था गोदरा का सच खाके बैठ गए एक दिन देश का बच्चा बच्चा जवाब बांगी गा तुम से तो फाइनली दोस्तों 12 फैल की ब्लॉक्बश्टरक सक्सेस के बाद विकरांत में सी एक और दिल देहला देने वाली और आपके दिलों को जगजोड देने वाली फिल्म दसाबरमती रिपोर्ट लेकर आचुके हैं और आज इसके ट्रेलर को देखकर लिटरली गुजबम्स आ रहे हैं जी हाँ दोस्तों 27 फरवरी 2002 को गुजरात के गोदरा रेलवे स्टेशन के पास साबरमती एक्सप्रेस पर हुई घटनाओ पर आदारेत दसाबरमती रिपोर्ट एक हार्ड हीटिंग पाउरफुल और इंपक्टफुल ट्रेलर के साथ इस 15 नॉम्मर को रिलीज होने वाली है और आज इसके ट्रेलर को देखने के बाद सिर्फ यही कहना चाहूंगा कि इस फिल्म फोर वी आल ही है उनकी डायलोग डिलेवरी और पर्फोमेंस ट्रेलर में ही इतनी जबरजस्त है तो सोचिए कि बड़े परदे पर वो क्या कमाल करेंगे फिल्म में वो आपको समर कुमार के पावरफुल डोल में नजर आने वाले हैं ट्रेलर में उनके साथ रिद्धी डोगरा और राशी खन्ना भी आपको देखने को मिलने वाली है और इन दोनों ही एक्ट्रेसेस की फिल्म में क्या इंपोर्टेंस होगी यह आपको ट्रेलर द इंदाज में फिल्म में दिखाया जाना है दोस्तों बताते चले आपको कि एकता कपूर की बाला जी मोशन पिक्चर द्वारा बनाए गई दसाबरबती रिपोर्ट के डायरेक्शन रंजन चंदेल करने वाले हैं फिल्म में आपको impactful dialogues, gripping story line और 2002 के उस true incidents की कहानी देखने को मि जब हिंदी और इंग्लिश बोलने वालों में हमें divide किया जा रहा था दोस्तों बता दे चले आपको कि 15 नॉंबर को release होने वाली ये फिल्म बालूट की मसाला फिल्मों से बिल्कुल अलग एक content oriented फिल्म होने वाली है जिसे की audience ने अगर पसंद किया तो ये फिल्म box office पर मसा editing, gripping और goose bumps create कर देने वाले trailer को देखकर यही कहूंगा कि ये फिल्म दोस्तों आप सभी को बड़ी screen पर देखना चाहिए जो कि गुजरात के गोधरा में हुए उस सचे incidents को दिखाने में काम्याब हो सकती है आपको भी दोस्तों ये trailer कैसा लागा हमें अपने राय कमेंड करना बेलकुल ना भुलिएगा धनेवाद जेहिं जे भारत